देखें Grameen News यूट्यूब पर, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।
गुरुदेव जी, जैसा कि आप जानते हैं कि यहाँ पर अभी तक हमने काफ़ी साधु संतों से बात की। सबसे पहले आप अपना नाम बताएँ।
हमारा नाम है महेश आनंद गिरी नागा बाबा।
अ, तो ये बताइए कि अभी तक यहाँ की व्यवस्थाएँ की अगर सबसे पहले बात करते हैं, क्योंकि अभी इस अखाड़ों को खास तवज्जो दी गई है इस अर्ध Kumbh 2019 में। योगी सरकार भी यही चाहती है कि साधु संतों को उतनी तवज्जो दी जाए जितनी अभी तक नहीं दी गई थी शायद पिछले कुछ कुंभों में। तो क्या आपको लगता है कि हाँ, वो जिस तरह से उन्होंने दावे किए हैं वो हकीकत है?
हाँ, अब तक जितनी भी व्यवस्थाएँ थी पूर्व के सारे कुंभों में, योगी जी की व्यवस्था बहुत अच्छी है हर प्रकार से। विशेष करके इस बार शौचालय बहुत हैं, स्वच्छता बहुत अच्छी है। पहले शौचालय इतनी स्वच्छता नहीं थी तो हमारे, और एक नाम मुझे बड़ा प्यारा लगा जो हमारे स्वच्छ करने वाले सभी भाई बहन हैं, स्वच्छता दूत, इतना प्यारा नाम दिया है तो बड़ा अच्छा लगता है कि देखो ये स्वच्छता के दूत हैं, स्वच्छता कर रहे हैं। और इस बार इतना अच्छा साफ सफाई है, स्वच्छता है, व्यवस्थाएँ हैं, चौबीसों घंटे बिजली की सेवा है और अखाड़ों की मान मर्यादा रखी जा रही है। बार बार हमारे मुख्यमंत्री जी यहाँ पर आ रहे हैं और आकर के साधुओं से मिल रहे हैं। अब तक मुख्यमंत्री आते नहीं थे कुंभों में, लेकिन मुख्यमंत्री जी आ रहे हैं, साधुओं से मिल रहे हैं, ये साधुओं की गरिमा को बढ़ा रहे हैं। और मुख्यमंत्री ऐसा ही होना चाहिए। साधु राज्य सत्ता से ऊपर भी धर्म सत्ता होती है और जो धर्म सत्ता का आदर करे वो राजा आदर्श राजा है। तो हम आदरणीय अपने मुख्यमंत्री जी को, आदरणीय माननीय श्री योगी आदित्यनाथ जी को बहुत बहुत बधाई देना चाहते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहते हैं कि वो हमारे साधु समाज की, हमारे अखाड़ों की मान मर्यादा का ध्यान रख रहे हैं और इस समय पर सबसे अच्छी व्यवस्था है।
तो अभी तक इस व्यवस्था की चलो बात हो गई, इसके साथ साथ अगर अभी हमने देखे यहाँ हमारे पूरे प्रयागराज में कुंभ में मतलब कुछ बैनर भी ऐसे लगे हैं कि ये Ram Mandir को लेकर के, Ram Mandir पर कि जल्द से जल्द बनवाने को लेकर, या अभी कुछ खास पहल करते नहीं दिखे योगी सरकार की, या केंद्र में 2014 में क्या भाजपा सरकार आई थी उस समय भी उन्होंने ये बात की थी कि Ram Mandir पे हम कुछ ना कुछ हल जल्द से जल्द निकालेंगे। हालांकि अभी लोकसभा चुनाव फिर आने वाले हैं और फिर से Ram Mandir मुद्दा गरमाने को है, तो आपको क्या लगता है कि अभी तक कुछ उस नज़रिए से है?
हाँ, इस विषय में हम ये कहना चाहेंगे और ये बात कहने से पहले हम एक इसमें दृष्टांत देना चाहेंगे। एक जगह गांव में एक आग लगी और आग लगाने का कारण था एक कौआ था, कौआ, और वो जलती लकड़ी लाया और उसने एक झोपड़ी पर डाल दी। आग लगी सारे गांव में। वहाँ एक चिड़िया थी और चिड़िया ने कहा कि भाई मैं प्रयास करूंगी, और चिड़िया गई और चोंच में जल लेकर के आई और झोपड़ी पर डालने लगी। फिर गई, फिर जल लेकर के आई, फिर झोपड़ी पर डालने लगी। तो कौआ हंसते हुए बोला, बोली कुछ नहीं करेगी, सिर्फ दावे करेगी, तेरी औकात नहीं आग बुझाने की। ये नहीं है कि मैं बुझा पाऊंगी कि नहीं बुझा पाऊंगी। कि जब भी इस गांव का इतिहास लिखा जाएगा, तेरा नाम आग लगाने वालों में होगा और मेरा नाम बुझाने का प्रयास करने वालों में होगा, बजाई बुझा नहीं पाई। तो हम यहाँ यही निवेदन करना चाहते हैं, सारी पार्टियों से निवेदन करना चाहते हैं कि आपकी नीयत देखी जाएगी। बात ये नहीं है कि कौन कर पा रहा है कौन नहीं कर पा रहा है, आपकी नीयत देखी जाएगी। आप आग लगाने वालों में हैं कि आग बुझाने वालों में, कौन क्या कर पाता है वो एक अलग बात है, लेकिन आप किधर खड़े हैं? आप बनवाने के पक्ष में हैं जो सत्य है, भारत का सत्य सनातन धर्म है, उधर खड़े हैं, या उसमें रोड़े अटकाने में डे तारीख पर तारीख पर तारीख पर तारीख, आज Ram Mandir तारीख बन करके रह गया है। इससे ज़्यादा दुख की बात और क्या कहोगी। हमारे साधु समाजों में आक्रोश है और जब किसी व्यक्ति को बहुत ज़्यादा दबाया जाता है तो वो फिर विस्फोट होकर के फूटता है। तो ऐसा न हो कि सारे देश में आग लग जाए और विस्फोट हो जाए और पूरा सारा समाज भड़क जाए और उस समय फिर प्रशासनिक व्यवस्था बिगड़ जाए, और इसके जिम्मेदार वे सारे लोग होंगे जो इस समय पर तारीख पर तारीख, आज Ram Mandir पर तारीख पर तारीख देते चले जा रहे हैं। ये बहुत ही शोचनीय स्थिति है।
जैसा कि आपने बोला कि वो जो चिड़िया है चोंच में पानी लेके गई, उसका नाम दर्ज होगा स्वर्णिम अक्षरों में, बिल्कुल जायज़ है।
जी।
लेकिन कहाँ आपको नहीं लगता कि भाजपा इस समय पूरे देश में राज कर रही है और प्रदेश में भी राज कर रही है, तो उस लिहाज से चिड़िया काफ़ी बड़ी हो गई है आज के टाइम में?
हाँ बिल्कुल, चिड़िया काफ़ी बड़ी है, सब कुछ है, लेकिन कौवा भी कम नहीं है, वो भी उसमें बार बार रोड़ी अटका रहे हैं, डेट पर डेट बढ़ाते चले जा रहे हैं, क्योंकि पावरफुल है ना पिछले सत्तर वर्षों से।
इन सब के अलावा भी अगर हम बात करते हैं, जैसे कि इस बार की कुंभ की अगर बात करते हैं, तो उस लिहाज से पौराणिक मान्यताएं, क्योंकि दिनों दिन अगर देखें तो कहीं ना कहीं युवाओं में या मतलब आस्था की कमी देखी जा रही है काफ़ी हद तक, तो उस लिहाज से आपको क्या लगता है?
नहीं नहीं नहीं, अब तो आस्था की कमी नहीं, अब तो आस्था बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। आप लोग जो है ना मीडिया वाले, आप सब लोगों ने इतना जागृत कर दिया है समाज को, फेसबुक लाइव के माध्यम से, यूट्यूब के माध्यम से। आज का युवा पूर्व आज से तीस साल पहले का युवा जो था, बीस साल पहले का युवा था, जहाँ तक हम अपने बचपन की याद करते हैं, आज युवा पीढ़ी बहुत भक्त है। आज मंदिरों में सबसे ज़्यादा युवा जाते हैं, वैष्णो देवी पर युवा जाते हैं, वृंदावन में प्रेम मंदिर में युवा जाते हैं। आज धर्म से युवा बहुत ज़्यादा जुड़ा है। मैं तो इसको बहुत पॉजिटिव वे में देखता हूँ। आज का युवा बहुत अच्छा है, बहुत जागरूक है, यूट्यूब के माध्यम से, इंटरनेट के माध्यम से वो संस्कृति को जान रहा है। पहले हम लोग प्रूफ नहीं दे पाते थे, आज प्रमाण है। आज अगर किसी से कहते कि राम सेतु का पत्थर, पहले लोग जानते नहीं थे, आप यूट्यूब पर डालो फटाफट राम सेतु का पत्थर उसे दिखाई देता है, उसे यकीन होता है। आज भी राम सेतु का पत्थर तैर रहा है। आज हम अगर पहले कहते थे कि गाय के दूध में सोना होता है, समझ में नहीं आता था। आज यूट्यूब पर डालो, गूगल पर डालो, तुरंत उसमें सारे चैनल बोलते हैं हाँ गाय का दूध में आ, सोना पाया जाता है, गौमूत्र में सोना सिद्ध हो चुका है। तो आज का युवा, मैं तो इसको देखता हूँ कि आज का युवा बहुत अच्छा है और आने वाला भविष्य सनातन धर्म के लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि जितने वैज्ञानिक प्रयोग होते जाएंगे और उतने हम खरे उतरते चले जाएंगे।
हालांकि उनकी मान्यताओं की अगर बात करें तो मान्यता तो हमारे सनातन धर्म की उतनी है, लेकिन उस उसको अगर हम अपनाने की बात करें तो उसे कोई अपना नहीं पा रहा, क्योंकि अगर जैसे कि वैज्ञानिक कोई भी शोध करता है तो वो अपने नाम पे दर्ज करता है, ना कि सनातन धर्म के लिहाज से उसे देख करके करता है।
कोई बात नहीं, लेकिन सत्य तो सत्य रहता है, उसे आप झुटला नहीं सकते। सत्य सत्य है और त्रिकालाबाधित सत्य है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। और जितने शोध हो रहे हैं तो वो हमारे अनुकूल हो रहे हैं, जो हम करते थे वही हो रहे हैं। वे ज्योतिष वेद भगवान का नेत्र है और ज्योतिष में आज भी आप देख लीजिए कि इतने बज के इतनी मिनट पर सूर्य ग्रहण होगा, चंद्र ग्रहण होगा और इसको सारे विद्वान मानते हैं। आज जो हमारी संस्कृत है, आज नासा ने भी स्वीकार किया है कि संस्कृत वो भाषा है जो सारे विश्व की कंप्यूटर की सबसे सुपर भाषा हो सकती है, जिसमें कोई भी कमी नहीं होगी। संस्कृत भाषा बोलने वाले को आ, की जो स्पष्ट बात है, उसकी जिह्वा बिल्कुल खुल जाती है और वो जितना अच्छा उसके कंठ अवरोध दूर हो जाते हैं वो और किसी के नहीं होते। तो सबसे अच्छी भाषा संस्कृत स्वीकार कर रही है। वैदिक संस्कृति आज पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा स्वतः जो अपनाने वाला धर्म है वो सनातन धर्म है। दूसरी बात, किसी ने अपने धर्म का प्रयोग प्रचार तलवार की जोर पर किया और किसी ने नोटों की जोर पर किया, लेकिन हमारी संस्कृति का जोर प्यार के जोर पर। जीते नहीं हो किसी ने देश तो क्या, हमने तो दिलों को जीता है। हम देश नहीं जीतते, हम दबाव नहीं बनाते, हम दमनकारी हमारी नीति नहीं है, हम तो दिलों पर राज करते हैं, हम दिल जीतते हैं, देश नहीं जीतते। दूसरी बात, हम कभी लोभ नहीं करते। हमारे राम ने आ, लंका पर विजय प्राप्त की, एक रत्ती भर सोना नहीं लेकर के आए। सुग्रीव को राज्य दिया, बाली पर विजय प्राप्त की, उसके भैया सुग्रीव को राज्य दे दिया। लंका पर विजय प्राप्त की, उसके भैया विभीषण को राज्य दे दिया। पुष्पक विमान में बैठ करके आए, वो भी वापस कर दिया। ये है, हमें अपनी मातृभूमि से प्यार है, हमें किसी से कुछ नहीं चाहिए। हमारे यहाँ से लुटेरे लूट करके ले गए, हम तो केवल दिल दिल जीतते हैं, न सोना लूटते हैं न चांदी लूटते हैं, हम सिर्फ दिल दिल दिल।
इस अर्धकुंभ में 2019 के लिए में आप क्या संदेश देना चाहते हैं अभी लोगों को या युवा पीढ़ी को, सबको?
हम अपनी युवा पीढ़ी को यही संदेशा देना चाहते हैं कि मैं भी आप जैसा ही एक युवा हूँ, आप सभी में से हूँ, और आप आ, हमारा साथ दीजिए और साथ यही कि आप सभी जागरूक हुइए, अपनी संस्कृति को जानिए और वैदिक सनातन धर्म को जानिए। हमारे शंकराचार्य भगवान हैं, पुरी पीठाधीश श्री निश्चलानंद सरस्वती जी महाराज हैं, हमारे श्री बद्रीनाथ जी के हैं, हमारी इन शंकराचार्य हैं, इनकी वाणियों को आप यूट्यूब पर सुनिए और वैदिक सनातन संस्कृति को जानिए। तो अच्छे जो संत हैं उनको आप सुनेंगे, उनसे जुड़ेंगे तो आपके जीवन में अर्थ और अध्यात्म दोनों का सामंजस्य होगा। यहाँ भी खुशियाँ होंगी और बाद में भी खुशियाँ होंगी। तो युवाओं से यही संदेशा है, अपनी संस्कृति को जानिए, आपकी संस्कृति, और अपने पर गर्व करना प्रारंभ कीजिए। हिंदी और जिसे नहीं निज तथा निज देश का अभिमान है, वह नर नहीं नरपुष निरा और मृतक समान है। अपने ऊपर गर्व कीजिए। यदि किसी को मारना हो तो उसके स्वाभिमान को मार दो, व्यक्ति मर जाएगा। यही अंग्रेजों ने हमारे साथ किया है। हमको अपने स्वाभिमान को जगाना है। हम भाषा में नंबर वन, हम संगीत में नंबर वन, हम अब संस्कृति में नंबर वन, हम हर क्षेत्र में नंबर वन हैं। इसलिए प्लीज़ अपने आप पर गर्व करना शुरू कर दीजिए।
शुक्रिया। जैसा कि आप सब जानते हैं कि संस्कृत और सनातन धर्म हिंदुस्तान में काफ़ी मायने रखता है और अब तो अर्ध कुंभ लग चुका है और ऐसे में अखाड़ों की बात करें या साधु संतों की बात बात करें तो इनका संगम चारों तरफ दिखाई दे रहा है। तो बने रहिए हमारे साथ, हम आपको इसी तरह नई नई झलकियाँ दिखाते रहेंगे। नमस्कार।
देखिए Grameen News यूट्यूब पर भी, बस सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।